पूरी सम्विधान सभा में सबसे ज्यादा विद्वान व्यक्ति थे बीयरम बेटकर क्योंकि उन्हें एक नहीं, दो नहीं, तीन तिन पीएशडी की हुई थी, वो इस लेवल के विद्वा रहती थी, अमेरिका और इंग्लेंड में इतना विस्तार में पढ़ गया थी थी जि विद्वान के मामले में कोई एक व्यक्ति उनके बराबरी में खड़ा होता था तो वो थे बी-एन राओ, और उस सम्विधान सभा के एडवाईजर थे